हेलो दोस्तों दोस्तों हर एक मेडिकल स्टूडेंट का ड्रीम होता है एम्स जैसे इंस्टीट्यूशन से यूजी करना और पीजी करना। दोस्तों ये INICET का प्रोस्पेक्टस है। इस प्रोस्पेक्टस को मैंने ध्यान से पढ़ा है और आपके लिए क्या यूजफुल इंफॉर्मेशन है वो मैंने एक्सट्रैक्ट किया है। दोस्तों इस एग्जामिनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और ये इसमें टोटल पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशंस हैं। सभी एम्स के साथ साथ चार इंस्टीट्यूशन और हैं जो इस एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। वो इंस्टीट्यूशंस हैं JIPMER Puducherry, NIMHANS Bengaluru, PGI Chandigarh and SCT Trivandrum. दोस्तों सभी इंस्टीट्यूशंस में एक्सपेक्टेड सीट मैट्रिक्स क्या है एक बार उसके बारे में जान लेते हैं। हालांकि ओरिजिनल सीट मैट्रिक्स के लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। जनवरी 2025 सेशन के लिए ओरिजिनल सीट मैट्रिक्स या लेटेस्ट सीट मैट्रिक्स रिलीज होता है काउंसलिंग से जस्ट पहले। जिस सीट मैट्रिक्स की मैं बात करूंगा ये सभी MD, MS, MDS, DM और एमसीएच प्रोग्राम के लिए टोटल एग्रीगेट सीट्स हैं। जैसे कि सभी सीट्स इन सारे प्रोग्राम्स में मिला के, चाहे three year programme MD MS और एमडीएस हैं, चाहे six year integrated programme DM और एमसीएच है, तो सब में एग्रीगेट सीट मैट्रिक्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो दिल्ली एम्स में ये एग्रीगेट सीट्स हैं टोटल 240, ये एक्सपेक्टेड मैं आपको बता रहा हूं। नियर अबाउट इतना ही सीट मैट्रिक्स आप काउंसलिंग के नियर अबाउट रिलीज होता हुआ देखेंगे। भोपाल में 94, भुवनेश्वर 57, जोधपुर 62, पटना 61, रायपुर 77, ऋषिकेश AIIMS 53, Nagpur 36, Bathinda AIIMS 63 and Mangalagiri 66, Kalyani 18, Gorakhpur 37, Rajkot 11, Bibinagar 14, Deoghar 13, Raebareli AIIMS 38, Bilaspur 23, Guwahati 35 and JIPMER 113, NIMHANS 27 and PGI Chandigarh around 133। तो ये एक एक्सपेक्टेड सीट मैट्रिक्स है INICET examination के लिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। जैसे आपको पता है कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है जो कि फिफ्थ ऑफ सितंबर से लेके फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। अगर आप पहले एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्टर्ड हैं तो आपको नया रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। जो फर्स्ट टाइम अपने आप को एम्स की वेबसाइट पर रजिस्टर कर रहे हैं उन्हीं को फ्रेश रजिस्ट्रेशन की जरूरत है। जिन लोगों के पास ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है वो अपने रजिस्ट्रेशन क्रेडेंशियल्स की हेल्प से लॉगिन करेंगे और डायरेक्टली अपना exam specific unique code generate कर लेंगे। यानी पहले रजिस्ट्रेशन हो गया, अगर आपका रजिस्ट्रेशन है तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। You can directly generate your exam specific unique code. तो कोड जनरेट करने का जो टाइमिंग है दोस्तों, that is twenty six September to eighteen of October. Then completion of application, इसी टाइमिंग में जब आप कोड जनरेट करते हैं उसके साथ साथ ही आप अपना एप्लीकेशन कंप्लीट भी कर सकते हैं। यानी एप्लीकेशन को कंप्लीट करने का एक्सपेक्टेड टाइमिंग भी twenty six of September to eighteen of October है, right. Your admit card will be released on fourth of November and your CBT computer based test will be on tenth of November and your result be on sixteenth of November. ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं दोस्तों INICET exam के बारे में। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन की जो इस एग्जाम में बैठने से पहले, अपीयर होने से पहले हमें पता होनी चाहिए। जैसे कि आपका जो इंटर्नशिप सर्टिफिकेट है वो जनरेट होना चाहिए थर्टी फर्स्ट जैन 2025 तक, यानी आपका जो कंपलसरी 1 ईयर इंटर्नशिप है वो थर्टी फर्स्ट जैन तक कंप्लीट हो जाना चाहिए और थर्टी फर्स्ट जैन 2025 से पहले की कंप्लीशन डेट आपके सर्टिफिकेट पे होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट, जो मार्क्स क्राइटेरिया है दोस्तों वो है एग्रीगेट मार्क्स, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के मार्क्स आपको फिल नहीं करने, सभी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन का एग्रीगेट स्कोर आपको चाहिए। जनरल ओबीसी के लिए आपको 55% स्कोर चाहिए इस एग्जाम को फिल करने के लिए, एंड एससी एसटी के लिए aggregate score would be 50%, right. Examination जो प्रोसेस है वो 100 सिटीज में होगी और आपको अपने टॉप 3 चॉइस फिल करने हैं जो आपके लिए सबसे फेवरेबल हैं, राइट। उसके बाद फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। General OBC 4000 and for SC ST and EWS it would be 3200। Reservation certificate दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस भी रिजर्वेशन में आप अप्लाई करते हैं तो reservation certificate should be uploaded along with registration process. Now this is also very important, the student who are pursuing MD, MS और MDS, who are pursuing और have done their MD, MS और MDS, they are not eligible for INICET examination. या तो आप परस्यू कर रहे हैं कोर्स किसी कॉलेज से MD MS, या आप किसी ब्रांच में कंप्लीट कर चुके हैं और दोबारा से इस एग्जामिनेशन के थ्रू किसी दूसरी ब्रांच से आप MD MS करना चाहते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों। फिर बात आती है आपके पास प्रोविजनल और परमानेंट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एनएमसी या DCI, dental council of India for MDS। Examination schedule पे आते हैं दोस्तों। There will be around, uh, 200 MCQ, आपके पेपर में 200 क्वेश्चन होंगे, multiple choice. Timing would be of 3 hour. For correct answer plus 1 marks is allotted, but for incorrect answer 1 by 3 marks will be deducted. यानी नेगेटिव मार्किंग इसमें दोस्तों 25% नहीं है, नेगेटिव मार्किंग इसमें कितना है, 33%।
सही के लिए एक नंबर दिया जाएगा, गलत के लिए वन बाय थ्री मार्क को कट कर लिया जाएगा। तो it means हमें या तो क्वेश्चन सही करना है या हमें क्वेश्चन स्किप करना है, इनकरेक्ट नहीं करना, राइट। और सेक्शन लॉकिंग प्रोविजन एग्जामिनेशन में होगा। जो 200 एमसीक्यू है उसको फोर पार्ट में डिवाइड किया गया है, ए बी सी डी, चार सेक्शन में उसको डिवाइड किया गया है। हर एक सेक्शन में 50 क्वेश्चंस होंगे, 45 मिनट होंगे और ये 45 मिनट का लॉक इन होगा हर एक सेक्शन में। इट मींस 45 मिनट के अंदर आप ए सेक्शन के अंदर कहीं भी घूम सकते हैं, आप इस 45 मिनट में बी सेक्शन को चेक नहीं कर सकते। 45 मिनट के बाद ए सेक्शन ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा और बी सेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। जब बी सेक्शन का 45 मिनट वाला टाइम चल रहा है उसमें आप ए सेक्शन में नहीं जा सकते, ना ही आप सी सेक्शन में जा सकते, आप सिर्फ बी सेक्शन के अंदर ही घूम सकते हैं। वहीं पे आप अपने मार्क्ड फॉर रिव्यू क्वेश्चंस को चेक कर सकते हैं। जो भी आपको करना है उस 45 मिनट में करना है। 45 मिनट के बाद ये सेक्शन भी लॉग इन हो जाएगा और आप ऑटोमेटिकली चले जाएंगे सेक्शन सी पे। तो इसको हम बोलते हैं section locked provision, CBT mode में होगा, right. In case of tie breaker, अगर दो स्टूडेंट के एक जैसे मार्क्स आ जाते हैं then less negative marks will be given preference. अगर यहां भी बराबर आ जाते हैं then old age student will be given preference. तो दोस्तों I hope this information will help you. Thank you very much.